नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की चौथी लहर में स्कूलों में कैंप लगाकर कोरोना जांच का निर्देश। कोरोना की चौथी लहर में देश भर में बढ़ रहे संक्रमण के नए मामलों को देखते हुए Jharkhand सरकार की ओर से कड़ाई शुरू कर दी गई है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सभी स्कूलों में प्राथमिकता के आधार पर कैंप लगाकर छात्रों की कोरोना जांच कराने का निर्देश दिया है। इस बाबत उपायुक्तों को कोरोना प्रोटोकॉल का अनिवार्य तौर पर पालन कराने की कड़ी हिदायत दी गई है। किसी भी सूरत में स्कूलों में भीड़ भाड़ न लगने पाए, इस पर नजर रखने को कहा गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने सभी जिला के उपायुक्तों को पत्र भेजकर कहा है कि Jharkhand में सभी श्रेणी के स्कूल खुले हैं, जिनमें रोज सत्तर प्रतिशत विद्यार्थियों की उपस्थिति है, जबकि कई आवासीय विद्यालयों में भी छात्र छात्राएं हॉस्टल में रहकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। स्कूलों में कोरोना वायरस संक्रमण न हो, इसके लिए जरूरी है कि प्राथमिकता के आधार पर छात्रों की कोरोना जांच जरूरी है। Jharkhand में झमाझम बारिश पाँच मई तक। Jharkhand में झमाझम बारिश से मौसम का मिजाज बदल गया है। हीट वेव और उमस भरी गर्मी से बेहाल लोगों ने राहत भरी सांस ली है। बता दें, रविवार दोपहर से ही आसमान में बादलों ने डेरा डाल दिया है। जबरदस्त मेघ गर्जन के बाद करीब तीन बजे रिमझिम फुहारें बरसी। कुछ इलाकों में वज्रपात की भी सूचना है। बारिश के बाद तापमान में पाँच डिग्री तक गिरावट दर्ज की गई है। आंधी में कई पेड़ गिरने की भी खबर मिली है। देवघर त्रिकुट रोपवे मृतक के आश्रितों को मिला 25-25 लाख का चेक। देवघर के त्रिकुट रोपवे और सेप्टिक टैंक हादसे मामले में मृतक के परिजनों को Jharkhand सरकार की ओर से सहयोग राशि दी गई है। त्रिकुट रोपवे हादसे में जान गंवाने वाले तीन मृतक के परिजनों को दामोदर रोपवे इंफ्रा लिमिटेड की ओर से 25-25 लाख रुपए का चेक सौंपा गया। वहीं देवीपुर सेप्टिक टैंक में छह मृतकों के परिजनों को भी चार चार लाख रुपए की सहायता राशि दी गई है। रांची रेलवे स्टेशन पर मसाज चेयर के साथ दिव्यांगों को विशेष सुविधा। रांची रेलवे स्टेशन पर आने वाले दिनों में दृष्टिहीनों व दिव्यांगों को विशेष सुविधा मिलेगी। इस सुविधा का उपयोग कर वे आसानी से प्लेटफॉर्म, लिफ्ट, कार्यालय, शौचालय, फूड स्टॉल, प्रतीक्षालय, पार्सल ऑफिस, सीढ़ी आदि की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बता दें, दृष्टिहीन के लिए स्टेशन के मुख्य द्वार के दोनों गेट पर मैप लगाया गया है। इसमें ब्रेल लिपि में स्टेशन पर उपलब्ध संसाधनों की जानकारी दी गई है। वहीं दिव्यांग लोगों को ट्रेन में चढ़ने व उतरने के लिए अस्थायी रैंप बनाया गया है। बता दें, यात्रियों की थकान दूर करने के लिए रांची व हटिया रेलवे स्टेशन पर मसाज चेयर लगाया गया है। यहाँ निन्यानवे रुपये शुल्क देकर मसाज चेयर का उपयोग पंद्रह मिनट तक कर सकते हैं।
Jharkhand में 90 प्रतिशत रोजगार ग्रामीणों को देंगे साल खान मुर्मू। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व सांसद साल खान मुर्मू ने नया Jharkhand बनाने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में नब्बे फीसदी रोजगार ग्रामीण इलाके के लोगों को मिलना चाहिए। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में राजनीतिक हलचल तेज है। Jharkhand की स्थापना के 22 वर्षों में कई बार सत्ता परिवर्तन हुआ, आगे भी होगा, लेकिन क्या Jharkhand के लोगों की आकांक्षाएं पूरी हुई या नहीं। भगवा लंगोट पर भाजपा का करारा जवाब। Jharkhand में आसन्न सियासी संकट को लेकर प्रदेश भाजपा की कोर टीम पूरी तरह अलर्ट है। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने भगवा लंगोट वाले बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि Jharkhand किसी परिवार की जागीर नहीं है। राज्य में तेजी से बदल रही राजनीतिक परिस्थितियों को देखते हुए मुख्य विपक्षी दल भाजपा सतर्क है। प्रदेश भाजपा कोर कमेटी की रविवार को हुई अहम बैठक में राज्य के तीन पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा और रघुवर दास भी मौजूद थे। Jharkhand में आज से बिकेगी क्यूआर कोड वाली शराब। Jharkhand में रविवार को ड्राई डे था, शराब की तमाम दुकानें बंद थे। बता दें, Jharkhand में नई उत्पाद नीति के अनुसार 2 मई से पूरे राज्य में शराब की बिक्री शुरू हो जाएगी। अब शराब की बोतलें क्यूआर कोड के साथ बिकेगी। इससे पूर्व एक मई को राज्य में ड्राई डे रहा। बता दें, रविवार को शराब की सारी दुकानें बंद रही। राज्य के सभी पाँच प्रमंडल के लिए अब तक केवल दो ही थोक विक्रेता को टेंडर मिल सका है। थोक विक्रेता तलाशने के लिए फिर से टेंडर जारी किया गया है, जिसके लिए तेरह मई तक टेंडर भरने की अंतिम तारीख रखी गई है। भाजपा में खास रणनीति पर गहन मंथन। Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी की अहम बैठक हो रही है। बता दें, कुछ बड़ा होने वाला है। खदान लीज मामले में चौतरफा मुश्किलों में घिरे Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लेकर भाजपा एक बार फिर से कुछ बड़ा करने की तैयारी में है। रविवार को भाजपा प्रदेश मुख्यालय में प्रदेश कोर कमेटी की अहम बैठक बुलाई गई। इसमें भारतीय जनता पार्टी के सारे प्रमुख नेता मौजूद हैं। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा, प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के अलावा बीजेपी के दिग्गज किसी खास रणनीति पर मंथन करने पहुँचे हैं। बैठक चल रही थी। Jharkhand में ठनका और आंधी से चार की मौत। Jharkhand में शनिवार को मौसम ने कहर बरपाया। बता दें, आंधी और ठनका गिरने से चार लोगों की मौत हो गई है। दो मौत साहेबगंज जिले में हुई है, जबकि बोकारो और खूंटी में एक एक की जान गई है। साहेबगंज जिले के गंगतोला टोला में ठनका ने एक वृद्ध को चपेट में लिया है। शौक लगने से उनकी मौत हो गई। वहीं दूसरी ओर राधानगर थाना क्षेत्र में ठनका गिरने से एक महिला की मौत हुई है।
बासुकीनाथ मंदिर में हादसा, गर्भगृह में करंट से हड़कंप। Jharkhand के उप राजधानी dumka से बड़ी खबर है, जहां जरमुंडी स्थित बाबा बासुकीनाथ मंदिर में गंभीर हादसा हुआ है। मंदिर के गर्भगृह में बिजली का करंट फैल जाने से अफरा तफरी मच गई। बता दें, नियमित दिनचर्या के अनुसार रविवार को मंदिर परिसर में पूजा अर्चना चल रही थी। इसी बीच अचानक गर्भगृह के अंदर करंट फैल गया। अंदर मौजूद एक श्रद्धालु ने करंट महसूस किया। शोर मचाने पर सभी लोग बाहर निकल गए। साइंस फिल्म फेस्टिवल का समापन। लोहरदगा के शीला अग्रवाल सरस्वती विद्या मंदिर परिसर में तीन दिवसीय प्रथम Jharkhand साइंस फिल्म फेस्टिवल का रविवार को समापन हुआ। इस दौरान विभिन्न श्रेणियों के कुल 45 फिल्मों का प्रदर्शन हुआ। बता दें, बच्चों समेत लोगों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करने के उद्देश्य से इस साइंस फिल्म फेस्टिवल का आयोजन हुआ था। अंतिम दिन सभी फिल्म डायरेक्टर को मोमेंटो देकर सम्मानित किया गया। इस दौरान सभी ने अपने अपने विचार भी रखे। बोकारो से दो भालू को किया रेस्क्यू। बोकारो जिला अंतर्गत नावाडीह प्रखंड के परसबनी पंचायत के बांध ऊपर गांव के समीप से रविवार की दोपहर बोकारो वन विभाग एवं रांची रेस्क्यू की टीम ने बेरमो अनुमंडल पदाधिकारी अनंत कुमार एवं जिला वन पदाधिकारी ए के सिंह के नेतृत्व में दो नर भालू को बरामद कर लोहे के पिंजरे में बंद कर रांची के ओरमांझी स्थित रेस्क्यू सेंटर ले गई। बता दें, बरामद भालू बंगाल के दो मदारी टीम द्वारा बीते पंद्रह दिनों से परसबनी सहित आसपास के गांवों में खेल दिखा रहा था। भारत में तीन मई को मनेगी ईद। भारत में तीन मई को इस्लामिक त्यौहार ईद उल फितर 2022 मनाया जाएगा। बता दें, भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका में शव्वाल माह का अर्धचंद्राकार चंद्रमा नहीं दिखा गया, इसलिए ये सभी देश तीन मई को ईद मनाएंगे। ईद उल फितर शव्वाल महीने के पहले दिन मनाया जाता है। रमजान के पवित्र महीने के दौरान एक महीने के उपवास के बाद दुनिया भर के मुसलमान पहली बार अर्धचंद्र के दर्शन के साथ ही ईद उल फितर मनाएंगे। सोनू सूद ने Jharkhand के बच्चों के लिए भिजवाया वाटर बोतल। कोरोना काल में गरीबों की मदद करने वाले बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद ने इस बार Jharkhand के सिमडेगा जिले के बच्चों के लिए उपहार भेजा है। बता दें, बढ़ती गर्मी को देखते हुए सोनू सूद ने सूद चैरिटी फाउंडेशन के माध्यम से जिले के बच्चों के लिए 200 वाटर बोतल उपलब्ध कराया है, ताकि ये गरीब बच्चों के बीच बांटा जा सके। ये बच्चे पानी लेकर स्कूल जा सके, जिससे इस गर्मी में डिहाइड्रेशन से बच सके।
बिजली कटौती से परेशान, हाथ में पंखा थामे रघुवर दास का प्रदर्शन। भीषण गर्मी के बीच जमशेदपुर के विभिन्न इलाकों में 15 से 17 घंटे की बिजली कटौती से लोग परेशान हैं और हताश हैं। बिजली कटौती के कारण न सिर्फ आम जनता परेशान है, बल्कि कई उद्योगों और व्यावसायिक प्रतिष्ठानों पर भी खासा असर है। बता दें, बिजली की अनियमित आपूर्ति और अघोषित असमय बिजली कटने से हो रही समस्याओं को देखकर भारतीय जनता पार्टी ने सड़क पर उतरकर राज्य सरकार के खिलाफ आक्रोश व्यक्त किया है। पलामू में वज्रपात से दो पशुओं की मौत। रविवार को आंधी तूफान और बूंदाबांदी के साथ लोगों को गर्मी से राहत मिली है। मौसम विभाग ने रांची समेत कई जिलों में बारिश ने मौसम को खुशनुमा बना दिया है। बारिश के कारण लोगों को गर्मी से राहत मिली है। वहीं पलामू जिला के लेस्लीगंज प्रखंड स्थित ढेला गांव में वज्रपात से दो पशुओं की मौत हो गई। ग्रामीणों ने बताया कि पीपल पेड़ के समीप बांस में बांधा हुआ था। अचानक वज्रपात होने के कारण चनारिक राम के एक दुधारू पशु समेत दो मवेशी की मौत हो गई है। बाबूलाल ने विदेशों में क्या किया है, जानकारी लाई जाएगी सामने। जेएमएम झामुमो ने कहा है कि बाबूलाल मरांडी ने देश और विदेश में क्या क्या किया है, इसकी सारी जानकारी जल्द ही मीडिया के सामने लाई जाएगी। किसी पर आरोप लगाने से पहले उन्हें यह बताना चाहिए कि अरगोड़ा में जो घर है वो किसका है, डिबडीह में पार्टी कार्यालय के नाम पर जो जमीन ली गई है वो किसके नाम से है। पार्टी कार्यालय में शनिवार को पत्रकारों से बातचीत करते हुए झामुमो नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि झामुमो के दो साल चार महीने के कार्यकाल में जिस प्रकार विकास के कार्य हुए वह उल्लेखनीय है। मोमेंटम Jharkhand सबसे बड़ा घोटाला जेएमएम। झामुमो ने रघुवर दास के कार्यकाल में हुए मोमेंटम Jharkhand को सबसे बड़ा घोटाला करार दिया है। झामुमो के केंद्रीय सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि वर्ष 2017 में हुए मोमेंटम Jharkhand में जिन ग्यारह कंपनियों के साथ करार हुआ था वे Jharkhand में कुछ माह पहले ही बनी थी। इससे साफ प्रतीत होता है कि सिर्फ मोमेंटम Jharkhand का लाभ लेने के उद्देश्य से ही इन कंपनियों को बनाया गया था। इसको लेकर जांच चल रही है, कार्रवाई भी होगी। गुमला के करमटोली में 26 किलोमीटर सड़क जर्जर। गुमला शहर के करमटोली मोहल्ला से रायडीह प्रखंड के कांसिर गांव तक 26 किलोमीटर सड़क जर्जर है। कहा जाए तो यह सड़क चलने लायक नहीं है। सड़क पर जगह जगह नाला और पुलिया था जो दो साल पहले बारिश में ध्वस्त हो गया। नाला और पुलिया के बगल में ग्रामीण लकड़ी का डाइवर्सन बनाकर सफर कर रहे हैं। बता दें, सरकार ने सड़क बनाने की स्वीकृति दी है, लेकिन गुमला में पथ निर्माण विभाग की लापरवाही के कारण अब तक सड़क का टेंडर नहीं निकाला गया है।
चालीस दिन बाद दोहा से गिरिडीह पहुँचा गोविंद का पार्थिव शरीर। सीएम हेमंत सोरेन की पहल पर कतर की राजधानी दोहा से गोविंद महतो 50 वर्षीय का पार्थिव शरीर गिरिडीह जिला अंतर्गत बगोदर थाना क्षेत्र के घाघरा गाँव पहुँचा। गाँव में शव पहुँचते ही परिजनों का रो रोकर बुरा हाल हो गया। बता दें, मृतक गोविंद महतो की मौत गत 24 मार्च को दोहा में ट्रांसमिशन लाइन में काम करने के दौरान हो गई थी। Jharkhand में लालू यादव के चरवाहा विद्यालय की जमीन पर अब बनेगा सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज। Jharkhand के गिरिडीह जिले के गांडे प्रखंड के धर्मपुर में जल्द ही सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज का निर्माण होगा। बिहार के पूर्व सीएम लालू यादव ने संयुक्त बिहार में यहां चरवाहा विद्यालय का निर्माण कराया था। बता दें, खंडहर में तब्दील स्कूल की जमीन पर अब सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज बनेगा। उपायुक्त के पत्राचार व अनुशंसा पर Jharkhand की कृषि निदेशक ने बीज गुणन प्रक्षेत्र की 25 एकड़ भूमि पर राजकीय अभियंत्रण महाविद्यालय की स्थापना के लिए अनापत्ति दे दी है। धन्यवाद।